हाई वियर्स वेल्कम टियोर चैनल माइना स्टाइल कॉना फ्रेंड्स आज मैंने लंबई घने मोटा बालों के लिए वैसे भी सारी हैर फॉर प्रोब्रम्स को दूर करने के लिए एक तिप बताऊंगी इसके लिए हमें चाहिए हेना बाउडर फ्रेंड्स एक बाउल में हेना पाउडर लेना है आप किसी भी ब्रांड का हेना पाउडर ले सकते बैसे भी आप नाचरली गर पर भी हेना पाउडर बना सकते इसमें हमें आड करना है दही इसमें एक चमत शहर आड कीचिए इसमें आधे खाटे हुए नेम्बु करस आड़ कीचे ये सब चीजों के अच्छी तरसे मिला दीचे फ्रेंच हेना पाउडर हमें रेगलरली यूज करते है न इसके साथ हमें इसमें आड़ किया दही दही हमारी बालों के नाच्रली कंडिशनीं करते है दही में आंटी बैक्टिरियल प्रोपर्टीस रहती है ये आपकी स्काल्प इन्फेक्शन्स, डैंडर्फ प्रोब्लम्स को दूर करके हैर फॉल को रेज्जूस करती है दही के साथ इसमें मैंने मिलाया शेहट शेहट में आंटी फंगल प्रोपर्टीस रहती है ये आपकी बालों पर जो हुआ इन्फेक्शन्स को दूर करती है वैसे भी बालों की नाचरली नरश करती है बालों शाइनी ग्लॉसी दिखने के लिए मदद करती है फाइनलीस में मैंने मिलाया निम्बु करस निम्बू में विटामिन C, citric acid रहती है ये दोनों स्कल्प infections को दूर करती है अपकी बालों की naturally shiny, glossy बनाने के लिए मदद करती है हमारी स्कल्प उपर जो हुआ एकसर सौईल को रिमुर करने के लिए Depart कर तिये हम सब को पता है हेना पावडर हमारी बाल की प्रोटेक्ट करतिये और हमारी बालों की स्मूठ सौफ्ट हाइड्रेट करने में मदद जार एसा ए किजिए एपले करने के बाद शेवर कप की सहायता से पूरी बाल अच्छी तरह से कवर कीजिए ऐसा ये गंडे तक रहने दीजिए एक गंडे होने के बाद किसी भी हेरवल शम्फू के साथ वॉश कीजिए इसा हफते में एक बार आप इसको यूज करना है एसा करने से आपकी यह सारी एकषूस्यीं सारी हैश्पॉव्लम्स दैज़ूफ्य प्रॉब्लम्स का इन्फिक्शंद डमेस्ट बालों को रिपेर करने के लिए वैसे भी बालों की इलहां संग करने के लिए भी पझा करती है डल डामेज्ट हैर को ग्लॉसी सिल्की स्मूद बनाने के लिए बहुती मदद करती है फ्रेंस एफेक्टिव डिजल्स के लिए हफते में एक बार आप इसको यूज करना है आप इसको जरुर ट्राइ कीजिए दोस्तों अब देख रही ना आज मैंने हेना के साथ एक अची से हेर पैक बनाया इस हेर पैक को आप भी ट्राइ कीजिए इसमें कोई केमिकल्स नहीं है इसके वज़े से साइड एफेक्स भी नहीं होती है आप इसको जरुर ट्राइ कीजिए अगर मेरी वीडियो आपकी पसंद आये तो प्लीस लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और आपकी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए तैंक यू फो वाचिंग दिस वीडियो